नमस्कार दोस्तों SBI Securities मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी, बैंक निफ्टी में क्या उम्मीद करें इस पर बात करेंगे। साथ ही ऐसे कौन से सेक्टर्स और स्टॉक्स है जिन पर आपको नजर रखनी चाहिए उस पर भी हम बात करेंगे। सो ग्लोबल मार्केट्स को देखिए फ्रेंड्स, तो वेडनेसडे को अमेरिकी बाजार में एक जो है मिक्स्ड हमको परफॉर्मेंस देखने को मिला और डाउ ने एक नया ऑल टाइम हाई लेवल बनाया और zero point five nine percent की बढ़त के साथ फोर्टी वन टू हंड्रेड के स्तर के आसपास बंद हुआ। टेक हैवी नैस्डैक इंडेक्स में लगभग तीन परसेंट की गिरावट आई है। एस एन पी फाइव हंड्रेड में भी one point three nine percent की गिरावट यहाँ पे नज़र आई है। तो सबसे उल्लेखनीय बात यह है कि 2024 मई के बाद पहली बार नैस्डैक इंडेक्स अपने ट्वेंटी ई में नीचे के लेवल के नीचे आ चुका है। ब्रेंट क्रूड ऑयल देखें तो 82.74 के स्तर के आसपास उसने समर्थन लिया और एक स्मार्ट रिबाउंड वहाँ पे दिखाया और आगे बढ़ते हुए 85.70, 86 ये जो जोन है ये एक रेजिस्टेंस के तौर पे एक्ट करेगा और नीचे 83, 83.70 ये जो जोन है ब्रेंट क्रूड ऑयल के लिए सपोर्ट के रूप में एक्ट कर सकता है। बात करें निफ्टी की तो मंगलवार को बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी ने 73 जो पॉइंट्स है उसकी एक बहुत ही छोटी रेंज में ट्रेड किया और 40 कारोबारी सत्रों में अगर हम देखें तो ये सबसे कम जो है दैनिक सीमा हमको नज़र आई। दैनिक पैमाने पर इसने लगातार दूसरे कारोबारी सत्र के लिए एक डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया। ये स्पष्ट रूप से जो बजट आने वाला है उससे पहले हायर लेवल्स पे, एलिवेटेड लेवल्स पे बाजार में अनिर्णय को जो है दर्शाता है। आगे बढ़ते हुए लेवल्स की बात करें तो चौबीस पाँच सौ पचास, चौबीस पाँच सौ तीस ये जो जोन है एक सपोर्ट के रूप में फ्रेंड्स एक्ट करता हुआ नजर आ सकता है हमको। और आगे जब तक हम चौबीस पाँच सौ तीस के ऊपर निफ्टी को ट्रेड करते हुए देख रहे हैं, चौबीस छः सौ अस्सी का लेवल भी ऊपर में दिख सकता है और उसके बाद ये रैली चौबीस सात सौ साठ के लेवल्स तक एक्सटेंड होती हुई नजर आ सकती है। नीचे के लेवल्स की बात करें तो चौबीस पाँच सौ तीस के अगर नीचे फिसलता है इंडेक्स तो चौबीस चार सौ पचास, चौबीस चार सौ तीस के लेवल हमको नीचे में नजर आ सकते हैं। डेरिवेटिव्स पे अगर हम एक नज़र डालें डेरिवेटिव डेटा पे तो जुलाई फ्यूचर्स कल फ्लैट नोट पे, माफ़ कीजिएगा, ट्यूसडे को फ्लैट नोट पे समाप्त हुए और जो ओवरऑल ओपन इंटरेस्ट है वहाँ पे दो परसेंट की वृद्धि हमको नजर आई। तो यहाँ पे ज़रूर एक मामूली ही सही पर लॉन्ग बिल्डअप हमको नजर आ रहा है। अगर कंपोनेंट्स को देखें तो 16 शेयरों में लॉन्ग बिल्डअप, 11 में शॉर्ट कवरिंग, 12 में शॉर्ट बिल्डअप और 11 में लॉन्ग अनवाइंडिंग। तो एक मिक्स्ड परफॉर्मेंस हमको ट्यूसडे के मार्केट्स में नजर आया था। स्ट्राइक्स देखें तो चौबीस सात सौ और आठ सौ में कॉल में ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ नजर आया, वहीं चौबीस छः सौ और चौबीस पाँच सौ के पुट में भी ओपन इंटरेस्ट में इजाफा नजर आ रहा है। साप्ताहिक एक्सपायरी के लिए ओपन इंटरेस्ट देखें तो 1.11 पर है और मैक्स पेन फ्रेंड्स 24,600 के स्ट्राइक पर है। और अगर हम मंथली पीसीआर देखें तो 1.38 पर है। बात करते हैं दूसरे मेजर इंडेक्स की यानी कि बैंक निफ्टी की, तो जो वीकली एक्सपायरी है उसके लिए बैंक निफ्टी ने 287 पॉइंट्स की एक रेंज में ट्रेड किया और ये 18 मई 2024 के बाद सबसे कम जो है एक इंट्राडे अगर हम रेंज देंगे तो वो हमने देखी। आगे बढ़ते हुए बावन दो सौ बावन एक सौ पचास जो है इंडेक्स के लिए एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा और अगर बावन एक सौ पचास के नीचे बैंक निफ्टी फिसलता है तो फिर यहाँ पर हमको इक्यावन आठ सौ पचास, इक्यावन आठ सौ तक एक प्रॉफिट बुकिंग बैंक निफ्टी में आती हुई नजर आएगी। वहीं ऊपर की ओर देखें तो बावन छः सौ, बावन छः सौ पचास के रेंज के ऊपर अगर इंडेक्स निकलता है तो बावन छः सौ पचास के बाद सीधा हमको तिरपन हज़ार के लेवल्स भी दिख सकते हैं और उसके बाद तिरपन चार सौ तक बैंक निफ्टी की रैली एक्सटेंड होती हुई नजर आ सकती है। बैंक निफ्टी का डेरिवेटिव डेटा पे अगर हम एक नज़र डालें तो 0.19 परसेंट यहाँ पे फ्यूचर्स में कटौती हुई और ओआई जो है 3.52 परसेंट की यहाँ पर गिरावट आई है। तो एक लॉन्ग अनवाइंडिंग हमको साफ साफ बैंक निफ्टी में नजर आ रहा है। ओआई जो है 0.76 पर है, वहीं मंथली पीसीआर जो है 1.09 पर है। और अगर हम विक्स को देखें तो विक्स सपाट नोट पर क्लोज हुआ और पिछले कुछ कारोबारी सत्रों में अगर हम देखें तो 14.91, 12.08 इस रेंज में जो है इंडिया विक्स कंसोलिडेट कर रहा है और आगे बढ़ते हुए 15.40 तक यहाँ पे एक तेज उछाल आ सकता है। मेजर सेक्टर्स जिन पे आपको आज फोकस करना चाहिए तो मेजर में अगर हम देखें तो निफ्टी रियल्टी ने 20 ई में के आसपास एक मजबूत सपोर्ट बनाया और एक अच्छा रिबाउंड यहाँ पे हमको ट्यूसडे के दिन देखने को मिला और आ, हमें लगता है कि यहाँ पे एक डबल बॉटम पैटर्न के फॉर्मेशन के बाद 1140 ये जो लेवल है उसके ऊपर अगर रियल्टी इंडेक्स टिकता है तो यहाँ पर हमको एक तेज उछाल दिख सकता है। इसके अलावा जो दूसरे सेक्टर्स हैं उनमें Nifty oil and gas, CPSE, PSE, pharma, health care, इनके अंदर शॉर्ट टर्म में हमको एक अच्छी तेजी दिख सकती है, तो इनके स्टॉक्स आपके वॉच लिस्ट में जरूर होने चाहिए। बात करें F I D I data की तो एफ I ने बारह सौ इकहत्तर पॉइंट पैंतालीस करोड़ की खरीदारी की, वहीं डी I I ने पाँच सौ उनतीस पॉइंट अड़तालीस करोड़ की बिक्री की है। फ्रेंड्स, इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए एफ I का जो लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है वो 80.85 पर है, क्योंकि उन्होंने ओवरऑल चार सौ पचासी इंडेक्स फ्यूचर्स बेचे हैं। स्टॉक फ्यूचर्स के मोर्चे पर एफ I ने अड़तीस पाँच सौ पैंतालीस कॉन्ट्रैक्ट बेचे हैं, वहीं ऑप्शंस के मोर्चे पर एफ I ने एक लाख इकतीस हज़ार छः सौ छप्पन कॉल कॉन्ट्रैक्ट खरीदे हैं, वहीं एक लाख दस हज़ार एक सौ पैंतालीस पुट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट भी खरीदे हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। हमारे पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.